आज की इस कक्षा में हम वर्ग एवं वर्गमूल के प्रश्नावली दो दशमलव तीन को हल करने जा रहे हैं। हमारा पहला प्रश्न है, गुना किए बिना निम्नलिखित वर्गों का मान ज्ञात कीजिए। अर्थात हमें जो प्रश्न दिया गया है इसे गुना नहीं करना है, बगैर गुना किए हमें इसका मान ज्ञात करना है। तो आइए इसे हल करते हैं। प्रश्न नंबर एक, और इसका मैं प्रश्न एक ले रहा हूं। ये है 26 का वर्ग, इसे मैं हल कर रहा हूं, बाकी दो को आप खुद से हल करेंगे। हमने ये सर्वसमिका पढ़ा है, a plus B whole square, ये बराबर होता है a square plus two A B plus B square. इसी सर्वसमिका का इस्तेमाल हम आ, इसका वर्ग करने में करेंगे। तो 26 को हम लिख सकते हैं 20 जोड़ 6 और ये हो जाएगा वर्ग। तो ये a के जगह 20 हो गया, b के जगह 6 हो गया, तो ये हो जाएगा 20 का वर्ग जोड़ 2 गुना 20 गुना 6 जोड़ 6 का वर्ग। ये हो जाएगा 20 का वर्ग 400 और ये 6 दूनी 12 दूनी 24, 240 और ये हो जाएगा 36 और इसे हम जोड़ेंगे तो ये देखिए कितना हो जाता है, छः छः हो गया, चार और तीन सात और ये चार और दो छः, छः सौ छिहत्तर। तो बगैर गुना किए हमने इसका वर्ग निकाल लिया है। अब प्रश्न नंबर दो देखते हैं। आ, दो का भी मैं एक प्रश्न बनाऊंगा। पहला प्रश्न 234 का वर्ग, इसमें क्या करना है, विकर्ण तरीका का उपयोग करके निम्नलिखित संख्याओं के वर्गों का मान ज्ञात कीजिए। विकर्ण तरीका का प्रयोग करना है। तो सबसे पहले हम एक वर्ग बनाते हैं, तीन इकाई का वर्ग। तीन इकाई हमने क्यों लिया, क्योंकि यहां संख्या में जो अंक है वो तीन अंक है, यानी तीन अंकीय संख्या है। अब इसमें क्या करते हैं, इस वर्ग में ये तिरछा विकर्ण खींच देते हैं। ये सब में हमने विकर्ण खींच दिया। अब जो अगला स्टेप हम करेंगे, हम प्रत्येक इकाई के ऊपर एक अंक लिख रहे हैं।
दो सौ चौंतीस को ऐसे लिख रहे हैं, दो, तीन, चार। अब इस तरह लंबवत भी हम ऐसे ही लिखेंगे, दो तीन, चार। अब क्या करेंगे, हम इस दो से इस दो का गुना करेंगे, दो दूनी चार। इस चार को हम ये नीचे, विकर्ण के नीचे लिखेंगे, क्योंकि इकाई वाले अंक को हम यहाँ लिखते हैं और दहाई में हमारा क्या हुआ है, यहाँ शून्य है, शून्य हो गया। फिर दो तिहाई छः, यहाँ छः, यहाँ शून्य, दो चौके आठ, यहाँ आठ होगा और दहाई वाले में शून्य। अब तीन से दो को करेंगे, तीन दूना छः, ये दहाई में शून्य हो गया। तीन तिहाई नौ, यहाँ नौ हो गया, यहाँ शून्य। तीन चौके बारह, तो यहाँ इकाई में दो और दहाई में एक। अब चार से करेंगे, चार दूनी आठ, यहाँ आठ और यहाँ शून्य। चार तिहाई बारह, यहाँ दो और एक, ये एक, और ये चार चौके सोलह, छः और एक। अब अगला स्टेप हमारा होगा, ये तिरछा हम जोड़ेंगे, है ना। ये यहाँ सिंगल एक ही है तो छः ये हो गया, इसका जोड़ छः हो गया, यहाँ हो गया दो और एक तीन और दो पाँच, यहाँ हो जाएगा आठ एक नौ और नौ अट्ठारह एक उन्नीस और आठ सत्ताईस, सत्ताईस का हम लिखेंगे सात, दो हमारा हासिल रहेगा। तो अब इसमें शून्य है और ये छः, तो छः और फिर हम दो जोड़ दे रहे हैं हासिल वाला, आठ हो गया, आठ और छः चौदह। तो यहाँ पर थोड़ा सा तीर हम दे देते हैं आगे सुविधा के लिए, तो चौदह का चार हम लिखते हैं, एक हमारा हासिल चला गया। अब यहाँ फिर हमारा ये चार है, सिर्फ चार है, तो एक इसमें हासिल जुड़ गया, ये हो गया पाँच, और यहाँ क्या है, सिर्फ शून्य है, तो ये शून्य हो गया। अब हम दाहिनी ओर से हम इसे लिखना शुरू करते हैं, जो हमारा जोड़ आया। तो सबसे पहले हमारा था छः पाँच सात चार पाँच और शून्य। चूंकि शुरू में शून्य का कोई अर्थ नहीं होता है, तो हमारा जो आंसर आया वो आ गया पाँच चार सात पाँच छः, अर्थात चौवन हजार सात सौ छप्पन। ये विकर्ण विधि से हमारा हो गया। प्रश्न संख्या तीन, यह प्रश्न है, गुना किए बिना 50 से उनसठ तक की संख्याओं के वर्ग निकालने की विधि से निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो इसका मैं पहला प्रश्न ले रहा हूं, तीसरा का पहला, यह है बावन का वर्ग।
यह विधि सिर्फ 50 से उनसठ तक के वर्ग निकालने में प्रयोग किया जाएगा। तो हम इकाई में देखते हैं क्या है, दो है, तो इस दो का वर्ग हम कर देंगे तो दो का वर्ग होगा चार, और इसे हम आ, दो अंकीय संख्याओं के रूप में लिखते हैं, यानी शून्य चार। अब दहाई में पाँच है तो इस पाँच का हम वर्ग कर देंगे तो ये आएगा पच्चीस, और इस पच्चीस में हम जो इकाई का अंक था इसे जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा सत्ताईस। इकाई में दो था, अब इसे यहाँ लिख देंगे सत्ताईस। ये हमारा बावन का वर्ग आ गया। इसी तरह से हम बाकी जो संख्याएं हैं उन्हें भी, उनका भी वर्ग निकाल सकते हैं। अब प्रश्न संख्या हम चार देख रहे हैं। ये प्रारूप है, वर्गों के रुचिकर प्रारूप के गुण के आधार पर निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए ताकि कथन सत्य हो। तो कुछ बहुत ही रुचिकर प्रारूप दिए गए हैं, इसे ही हमें आ, आ, पूरा करना है। तो पहला जो प्रारूप है ये है, एक है, कितनी बार है इसे गिने, एक दो तीन चार पाँच छह बार है, तो छह बार एक का वर्ग करना है। तो इसका ये प्रारूप होता है कि जितनी बार एक है उतने अंक तक हम जाते हैं। तो यहाँ छह है तो हम छह बार छह तक लिखेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। एक छह बार था तो छह तक हमने लिखा। अब उल्टा हम एक तक जाएंगे, पाँच चार तीन दो एक, है ना। अर्थात अगर एक यहाँ आठ तक, आठ बार रहता तो हम यहाँ छह की जगह आठ तक जाते और फिर वापस एक तक आते। अब ये दूसरा जो प्रारूप है, यहाँ छः छः करके है, उसके बाद सात है और इसका वर्ग निकालना है। तो यहाँ छः गिनेंगे कि कितनी बार छः है, गिन के देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो इस प्रारूप के अनुसार जितनी बार छः है उससे एक ज्यादा बार चार होगा, अर्थात चार ए होगा कितनी बार, नौ बार। आठ बार है तो नौ बार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। और इसके बाद जितनी बार छः है उतनी बार आठ होगा, यानी आठ बार छः है तो आठ बार आठ होगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब इसके बाद अंतिम में नौ हो जाएगा। इसी प्रारूप के अनुसार हम इसे हल करेंगे।
अब तीसरा नंबर है सात स्क्वायर प्लस आठ स्क्वायर प्लस छप्पन स्क्वायर बराबर क्या होगा। तो यहाँ गौर से देखिए, ये सात और आठ लगातार संख्याएं हैं और ये जो तीसरी संख्या है इन दोनों का गुणनफल है, यानी सात अठे छप्पन। तो प्रारूप के अनुसार छप्पन के बाद वाली जो संख्या होगी उसी का वर्ग होगा। तो छप्पन के बाद है ये संतावन, तो ये हो गया संतावन का वर्ग। अब चौथा नंबर है, तो चौथा नंबर का जो प्रारूप है, इस प्रारूप के अनुसार मैं इधर लिख रहा हूं, इस तरफ लिख रहा हूं बराबर। तो ये होगा, इसमें देख रहे हैं कहां तक ये गया है, सबसे बड़ी बड़ा अंक क्या है, छः है। तो हम यहां इसी छः को छः बार लिखेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, और ये बटा में है, ये छः का, ये इसका स्क्वायर है, और बटा में है एक जोड़ दो जोड़ तीन जोड़ चार जोड़ पाँच जोड़ छः, छः तक गया था। अब वापस हम फिर एक तक आएंगे, जोड़ पाँच जोड़ चार जोड़ तीन जोड़ दो जोड़ एक। तो इस प्रारूप के अनुसार ये हुआ है। प्रश्न संख्या पाँच, इसका मैं पहला वाला प्रश्न लेता हूं, पांच का पहला। यह प्रश्न है, एक पाइथागोरस त्रिक ज्ञात कीजिए जिसमें छोटी संख्या दस है। तो पाइथागोरस त्रिक का जो सामान्य रूप था वो हमने देखा था, ये था two m m square minus one और एम स्क्वायर प्लस वन। तो यहाँ एम स्क्वायर प्लस वन ये तो आ, सबसे बड़ी संख्या है, इन तीनों में सबसे बड़ी संख्या है, लेकिन हमें तो छोटी संख्या निकालनी है। तो यह छोटी संख्या आ, जो दस दी हुई है या तो इसके बराबर होगा या इसके बराबर होगा। तो चलिए एक एक करके हम चेक करते हैं। आ, सबसे पहले हम चेक करते हैं एम स्क्वायर माइनस वन बराबर दस। ये implies that m square square to दस जोड़ एक बराबर ग्यारह। Implies that m square to square root of eleven या ग्यारह का वर्गमूल। लेकिन ग्यारह का वर्गमूल प्राकृत संख्या नहीं हो सकती है क्योंकि ग्यारह पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है।
तो m square minus one equal to ten नहीं हो सकती है। तो अब हम आ, हमारा बच गया ये टू एम, तो टू एम के बराबर करके देखते हैं, टू एम बराबर दस बैठा के देखते हैं। तो implies that m equal to ये दस बटा दो अर्थात पाँच। तो आ, हमारा एम स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर घटाओ एक यानी चौबीस, और एम स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा पाँच का वर्ग जोड़ एक यानी छब्बीस। तो हमारा जो अभिष्ट त्रिक त्रिक है, अभिष्ट यानी जिसको निकालना था, अभिष्ट त्रिक पाइथागोरस त्रिक, वो है आ, कौन सा हो गया, दस चौबीस छब्बीस, दस चौबीस छब्बीस। यहाँ देखिए दस हमारी सबसे छोटी संख्या है। इसके बारे में और ज़्यादा विशेष जानकारी के लिए इसके पूर्व के वीडियो पाइथागोरस त्रिक इसे आप देखेंगे तो और ज़्यादा समझ में आएगा। उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।